ओके, तो अभी तक हमने क्या किया है, यूज स्टेट पढ़ लिया, मैप फिल्टर भी पढ़ लिया और उससे हमने एक प्रोजेक्ट भी बना लिया। तो एक हुक्स तो हमारा कंप्लीट हो गया। आज हम सेकंड हुक्स पढ़ेंगे, UseEffect. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अब UseEffect है क्या ये देख लेते हैं। तो ये एक हुक्स है, allow to perform side effect. अब साइड इफेक्ट क्या होते हैं, तो, अ, साइड इफेक्ट होते हैं जैसे लाइक फेचिंग ए डाटा, जैसे एपीआई को हम फेच करते हैं ना, या फिर टाइमर फंक्शन हो गए, जैसे सेट टाइम हो गया, सेट इंटरवल हो गया, लोकल स्टोरेज हो गया। ये सब क्या होता है, ये साइड साइड इफेक्ट होते हैं। मतलब साइड इफेक्ट टास्क जो होते हैं, जो जावास्क्रिप्ट में हम करते हैं, इसे बोलते हैं हम साइड इफेक्ट। तो जितने भी ये टास्क होते हैं ना साइड इफेक्ट वाले, वो हम UseEffect के अंदर करते हैं। और UseEffect का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये साइड इफेक्ट जो इफेक्ट जो टास्क होते हैं उसको ये करते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं। अब थ्योरी तो देख ली हमने, अब प्रोजेक्ट देख लेते हैं ना थोड़ा बहुत। अब तो मैंने क्या किया था ना, मैंने दो दिन दूसरे इससे पहले एक मैंने लेक्चर बनाया था काउंटर में, ये काउंटर नहीं टेम्परेचर कंट्रोल बनाया था। तो इसी पे काम करते हैं, इस पे देखते हैं, ठीक है। इसी पे मैं बता दूंगा कैसे ये UseEffect काम करता है। तो चलते हैं अपने प्रोजेक्ट पे और यहाँ पे देखते हैं। देखो, अगर जिसने नहीं देखा तो मैं बता देता हूँ क्या किया है मैंने। अ, एक मैंने डिव लिया है, उसके अंदर ये डिजाइन किया है और ये टेम्परेचर मैंने यहाँ पे शो कर रहा हूँ। कहाँ गया टेम्परेचर, ये रहा टेम्परेचर, मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ। ऑन क्लिक दो बटन लगा रखे, प्लस और माइनस टेम्परेचर, और यहाँ पे एक UseEffect मैंने यूज स्टेट मैंने कॉल कर रखा है जिसकी वैल्यू ट्वेल्व है। इसको प्लस माइनस करेंगे तो ये टाइम घटेगा और बढ़ेगा, मतलब टेम्परेचर घटेगा और बढ़ेगा, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब UseEffect क्या है, अब कैसे काम करता है देखते हैं अब, ठीक है। देखो तो यूज, जैसे यूज स्टेट है ना, ऐसे UseEffect को हमें इंपोर्ट करना पड़ता है पहले। और एक और चीज़ फंक्शन कंपोनेंट के अंदर लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं UseEffect. अब या तो डायरेक्ट इंपोर्ट कर लो या फिर एक काम करो, यहाँ पे लिखो UseEffect और एंटर करो, अपने आप इंपोर्ट हो गया। देखो यहाँ पे। अब देखो, अब इसको लिखते कैसे। अब UseEffect दो आर्गूमेंट लेता है, एक तो होगा फंक्शन, ठीक है, एक तो होगा कॉल बैक फंक्शन कहते हैं जिसे, और सेकंड चीज होगी इसमें डिपेंडेंसी। डिपेंडेंसी क्या होती है क्या नहीं होता ये देखेंगे बाद में, पहले हम देखें फंक्शन, ठीक है। तो इसमें कॉल बैक फंक्शन कैसे लेते हैं, जैसे मैप में नहीं करते थे, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे, ये हो गया तुम्हारा कॉल बैक फंक्शन। इसको एंटर करो और इसके अंदर जो भी लिखना है लिख लो। तो अभी क्या क्या लिखते हैं हम, कंसोल लिखते हैं डॉट लॉग, और इसमें लिखते हैं हेलो Mech code, ठीक है। अब देखो ये UseEffect कब कब कॉल होगा, जब तुम्हारा ना कंपोनेंट कंपोनेंट रेंडर होगा, एक तो जब कॉल होगा, सेकंड चीज जब कंपोनेंट अपडेट होगा, कंपोनेंट अपडेट होगा। मतलब अभी बताता हूँ, कंपोनेंट अपडेट मतलब ये जो हम यूज स्टेट पे हम काउंटर लगा रखा है, इसे प्लस माइनस करेंगे तो कंपोनेंट अपडेट होगा ना। रेंडर का मतलब है कि हम जब भी ये ऐसे रिफ्रेश करेंगे तो ये रेंडर होगा, मतलब रेंडर पेज कब होता है, जब रिफ्रेश करोगे वेबसाइट खोलोगे तो रेंडर होगा, प्लस माइनस करोगे तो फिर से रेंडर करेगा, अपडेट होगा, तो ये जब चलेगा, ठीक है। अब हम कंसोल चलते हैं और देखते हैं, कंसोल पे देखना अब, ठीक है। useEffect हेलो Mech code लिखा आ गया, एक काम करते फिर से रिफ्रेश करते, देखो आया, तो ये कंपोनेंट क्या होगा, रेंडर हो रहा है, तो ये आ रहा है। अब देखो ये यार इस, अब देखो इस पर प्लस माइनस कर रहा हूँ ना, प्लस और माइनस करूँगा, प्लस करने पे क्या कर रहा हूँ मैं, कंपोनेंट को अपडेट कर रहा हूँ। तो देखो जब भी मैं अपडेट करूँगा ये कॉल होगा। तो दो चीज़ें हमेशा याद रखना, जब भी तुम कंपोनेंट को अपडेट करोगे, एक तो जब कॉल होगा और जब तुम रेंडर करोगे जब कॉल होगा। तो दो चीज़ें है useEffect के अंदर, ठीक है। अभी तुम्हें थोड़ा सा समझ में आया, कोई बात नहीं, अभी और एक्सप्लेन करेंगे। अभी ना इसके अंदर मैं मैं काम करूँगा तब तुम्हें अच्छे से समझ में आएगा। अभी देखते पहले एक चीज़ और रहेगी थी इसके अंदर, इसमें मैंने बनाया था एक तो कॉल बैक फंक्शन होता है, एक काम करते हैं इसमें भी देखो ये ना प्लस मैं क्या लिखता हूँ यहाँ पे टेम्प लिख देता हूँ, टेम्प था ना, यहाँ पे भी अपडेट करके इससे भी दिखाता हूँ मैं, रुक जाओ। टेम्प यहाँ पे क्या आएगा, अगर टेम्प लिख दिया तो जो इसमें अपडेट होंगे ना वो आएंगे इसके अंदर। अभी देखो मैं दिखाता हूँ, कंसोल कंसोल ये देखो ट्वेल्व ट्वेल्व फोर्टीन फिफ्टीन आ रहा है ना, अपडेट हो रहा है ना। देखो जितनी बार भी करूँगा ये, एक तो अपडेट करने पे भी कॉल हो जाएगा और वैसे भी कॉल हो जाएगा, ठीक है। ये तो बात समझ में आ गई। अब एक चीज़ें और होती है इसके अंदर, डिपेंडेंसी एक होती है इसमें, डिपेंडेंसी एरे बोलते हैं इसको। तो एक काम करता हूँ, रुको एक और useEffect लिखता हूँ और तुम्हें थोड़ा सा और समझाता हूँ। देखो इसके अंदर जो हम पास करेंगे ना, इसके अंदर जो हम पास करेंगे वो होगा, एक मिनट डायग्राम से समझाता हूँ तुम्हें, रुको। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो useEffect लिखा हमने, useEffect, चलो शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ। ये होगा ब्रैकेट, ये होगा तुम्हारा एक और ब्रैकेट, ये होगा तुम्हारा करली ब्रेसेस जिसमें हम लिखेंगे कुछ, और एक कोमा देके यहाँ पे एरे है, एरे का ब्रैकेट है। जो हम, जो भी हम इसके अंदर लिख लेंगे वो होगा वोट, तुम्हें क्या करना है भाई ये बता दो, और ये होगा व्हेन, कब करना है तुम्हें ये बता दो। इसे क्या बोलते हैं, <coughs> इसके अंदर जो भी होता है ना उसे बोलते हैं डिपेंडेंसी। डिपेंडेंसी का सीधा सा मतलब तुम्हें तो पता होगा यार, कैसे डिपेंडेंसी का तो मतलब पता है ना, डिपेंडेंसी का मतलब है, मान लो मैं अपने, मैं अपना, अपना एग्जाम्पल खुद बनाता हूँ। मान लो मैं अपने घर पे आया और घर पे आया और डोर है भाई लॉक, चाबी तो है नहीं मेरे पास, चाबी है मेरे भाई के पास। मैं तो यहाँ पे आ गया हूँ, लेकिन चाबी कहाँ है मेरे पास? चाबी मेरे पास नहीं, मेरे भाई के पास है। तो मेरे भाई के पास जो चाबी है, तो मैं किस पे डिपेंड हूँ? इस पे डिपेंड हूँ। जब तक वो आएगा नहीं, जब तक ये ताला खुलेगा नहीं। तो डिपेंडेंसी का ये मतलब हुआ। अब डिपेंडेंसी कैसे काम करता है ये देखते हैं अपने कोड में, ठीक है। इसमें था व्हाट, इसमें है व्हेन, ठीक है। तो इसको हटाते, इसका कोई काम नहीं, इसे भी हटा देते हैं, ये भी समझ में आ गया होगा। तो ये तो समझ में आ गया, यहाँ पे एक कोमा दे के डिपेंडेंसी पास कर दो, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, अभी देख जब ये ब्लैंक रहेगा ना, ब्लैंक का मतलब क्या है? तो ब्लैंक का मतलब है कि जब भी तुम्हारा पेज रिफ्रेश होगा, एक बार रेंडर होगा ना, जब इसे कॉल करना है, अपडेट वगैरह में कॉल नहीं करना। तो अब कंसोल में अब जाके देखते हैं अब क्या चेंज आया। कंसोल में चलते हैं, पहले रिफ्रेश करते हैं पेज एक बार। देखो हेलो Mech code लिखा है। अब इसमें मैं प्लस दिखूंगा तो यहाँ पे देखना कुछ चेंज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। काम करते हैं, स्पैम को चलो रहने दो। देखो यहाँ पे कुछ चेंज आ रहा है। जब मैं अपडेट करूँ, बट यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूँगा तब यहाँ पे देखना तब आ रहा है। तो मतलब कंपोनेंट जब रेंडर हो रहा है ना, रेंडर हो रहा है तभी ये कॉल हो रहा है। लेकिन अभी हमने क्या किया, यहाँ पे ब्लैंक डिपेंडेंसी दे दिया, इसी वजह से एक ही बार कॉल हो रहा है। अगर मान लो मैं इसे हटा दूँ तो क्या होगा, देखो अब मैं जब भी इस पर करूँगा क्लिक तो ये देखो अपडेट हो रहा है। बट हमें ये चीज़ नहीं करना है, हमें तो एक ही बार रेंडर करवाना है भाई। तो एक काम करेंगे, हम यहाँ पे ब्लैंक डिपेंडेंसी दे देंगे। अब देखो एक और एग्जांपल देता हूँ। अभी तो कहाँ भी थोड़ा बहुत समझ में आया होगा ना, थोड़ा बहुत कंसोल कंसोल में करने से कुछ समझ नहीं आता भाई। यहाँ पे कुछ करूँगा ना जब तुम्हें समझ में आएगा अच्छे से, वो करेंगे हम इस प्रोजेक्ट में। अभी करूँगा, रुक जाओ पहले एक बार और बता देता हूँ। अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था कि मैं अपने भाई पे डिपेंड हूँ, तो मैं क्या करता हूँ इसको ना एक डिपेंड करवा देता हूँ भाई, इसके अंदर इस पे डिपेंड है, टेम्प पे, टेम्परेचर है ना, इस पे तू डिपेंड है। तो जब भी मैं इसको ये कॉल होगा ना, जब भी कॉल होगा तो प्लस माइनस जो भी होंगे तो इस पे अब कॉल होगा, देखना देखो हो रहा है, अब कहोगे ये प्लस माइनस या दोनों पर हो रहा है, क्योंकि ये टेम्परेचर बढ़ा बढ़ भी तो रहा है ना भाई, ये देखो इस पे। अब देखो ठीक है, यहाँ तक तो टेम्परेचर बोल दिया, ये कलर पे मैं डिपेंड कर देता हूँ उसे, रुको अभी दिखा देता हूँ, एक और काम करते हैं, मैं बोलता हूँ कलर पे, जब कलर हो ना तब तुम अपडेट होना, ठीक है। अभी देखो प्लस माइनस कुछ कर रहा हूँ, हो रहा है कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा ना। अब देखो 19 पे जब जाएगा ना, जब कलर चेंज होगा जब ये अपडेट होगा, देखना, देखा, देख रहे हो, जब भी कलर चेंज होगा जब ये अपडेट होगा, ये ऐसे नहीं होगा भाई। फिर से देखा, ये देखो colour change update, colour change update, तो डिपेंडेंसी पता लग गया ना। अब तुम्हें रियल एग्जांपल दिखाता हूँ इसका यूज क्या है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने सेकंड प्रोजेक्ट पे। यहाँ पे तो अभी तक हमने देखो इसमें अगर ये प्रोजेक्ट नहीं देखा हो तो भाई देख लेना कैसे बनाया मैंने। अभी मैं बता दूं कि देखो ये डेटा है, डेटा के अंदर ये सारे प्रोडक्ट है, देखो आ, ये प्रोडक्ट है, इसको मैं डेटा इंपोर्ट करके मैं लेके आ रहा हूँ इस प्रोडक्ट वाले सेक्शन में, उसको यूज स्टेट यूज किया, फिल्टर करके मैंने और मैप करके मैंने शो कर दिया यहाँ पे। ये बात तो ठीक है, बट रियल प्रोजेक्ट में हमें क्या होता है, एक एपीआई मिलती है, वहाँ से हमें एपीआई के थ्रू हमें इस प्रोडक्ट को दिखाना होता है, शो करना होता है। तो मान लो मैं एक एक फेक प्रोडक्ट एपीआई मैंने सर्च किया है, गूगल पे सर्च कर लेना, यहाँ पे आ जाएगा, इसमें से देख लेना कोई सा भी, मैं इसके अंदर चलता हूँ, ठीक है। यहाँ से आ, आ, देखो फेच का यूज करूँगा मैं एपीआई को फेच करने के लिए। तुम एसिंक अवेट, एक्सियोस किसी का भी यूज़ कर सकते हो। फेच कैसे करते हैं डाटा को भाई, इसके लिए तो जावास्क्रिप्ट पढ़ना पड़ेगा, नहीं पढ़ा तो भाई पढ़ लेना। मैं यहाँ से एक काम करता हूँ, यहाँ से मैं एक कोई भी उठा लेता हूँ, ज्वेलरीज का उठा लूँ, कैटेगरीज मैं ये वाला डाटा उठा लेता हूँ। काम करता हूँ कंट्रोल कॉपी, यहाँ पे useEffect लिखेंगे पहले, इसके अंदर हम पेस्ट कर देंगे। देखो यहाँ पे मैं डिपेंडेंसी क्या दे दूँ, जब भी ये पेज रिफ्रेश हो तो ये शो हो। देखो ये डेटा तो आ गया हमारे पास। अगर मैं फैच बताऊँ तो बहुत सिंपल है। देखो फैच लिखना है, उसके अंदर ये एपीआई कहीं से भी ले लेना, कहीं से भी ये एपीआई ले सकते हो, उसको कॉपी कर देना, देन देन दो बार लिखना है, रिस्पॉन्स डॉट जेसन में कन्वर्ट करना है इसको पहले, देन जेसन यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ पे मान लो मैंने लिख दिया डेटा ही लिख दिया, चलो ठीक है। और यहाँ पे कंसोल कर लेते पहले ये डेटा आता है कि नहीं, कंसोल करके देख लेते हैं डेटा आ भी रहा है कि नहीं, ठीक है। कंसोल पे चलते हैं अपने, पहले हमेशा कंसोल करके देख लिया करो डेटा आ रहा है कि नहीं, नहीं तो एपीआई में गड़बड़ी हो। देखो आ रहा है, ये हमारे पास चार ही प्रोडक्ट है यार इसके अंदर, तो ज्वेलरीज है ना, चलो ठीक है, हाँ, चार प्रोडक्ट बहुत है शो करने के लिए। चार प्रोडक्ट आ गए। अब देखो ये प्रोडक्ट को मेरे को अब शो कहाँ करना है, इसके अंदर, इसके अंदर शो करना है। तो ये आ कहाँ से रहा है, देखो पहली बात ये डेटा के अंदर से आ रहा है, तो यहाँ अपडेट करना पड़ेगा ना, तो मतलब यहाँ पे डालना पड़ेगा इसके अंदर। तो मैं यहाँ पे लिख दूँ अगर set data, set set product item, set product item का डेटा भेज दूँ मैं, अपडेट ही तो कर रहे हैं। और यहाँ पे क्या करना है तुम्हें, एम्प्टी एरे एरे लिखना है। एम्प्टी एरे मतलब अभी स्टार्टिंग में कुछ नहीं रहेगा, जैसे ही फेच करके आएगा एपीआई इसके अंदर सारे डेटा चले जाएंगे। अब देखो अब ये क्यों शो नहीं हो रहा है, देखो अभी मैं बताता हूँ। प्राइस तो शो हो रहा है, अब क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि एक काम करते हैं इसको ना कंसोल करते हैं पहले। शो क्यों नहीं हो रहा, मुझे पता है क्यों नहीं शो हो रहा है, क्योंकि ना यहाँ पे थंबनेल लिखा है, थंबनेल नहीं होगा यहाँ पे, डेटा के अंदर कुछ और ही होगा। कंसोल में चलते हैं पहले, कंसोल डॉट डेटा, कोई बात नहीं भाई, console is not console dot log, एक मिनट यहाँ पे चल देते हैं। कंसोल में चार एरे आ गए हैं, ठीक है। देखो कैटेगरी में ज्वेलरी डिस्क्रिप्शन इमेज लिखा है ना, यहाँ पे है इमेज, तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्ट के अंदर हमें इमेज पे काम करना है। हो गया ना इमेज। सो टाइटल देखो यहाँ पे टाइटल होगा ना, टाइटल है, हाँ टाइटल, टाइटल ये रहा। रेटिंग देखो पिछले वाले में रेटिंग नहीं थी, अगर मैं रेटिंग शो करना चाहूँ तो रेटिंग शो कर सकता हूँ मैं। देखो एक रेटिंग शो करना है, यहाँ पे लिख दो रेटिंग, देखो रेटिंग भी आ जाएगी। क्या हो गया भैया, अच्छा अच्छा अभी तो उसको करना है ना। हम्म, यहाँ पे काम करते हैं, अभी सेट डाटा तो करा ही नहीं, इसके अंदर तो भेजा ही नहीं हमने। सेट प्रोडक्ट आइटम, ठीक है, अभी आ जाएगा ये। हम्म, आजा आजा भाई आजा, क्या हो रहा है। अच्छा यहाँ पे ये भेज दिया एरे, सेट प्रोडक्ट आइटम, क्या हुआ यार, आ क्यों नहीं रहा। Object are not valid as a React child. इसको अगर मैं कमेंट करूं, अच्छा ये क्या बता रहा भाई, देखो ये तो प्रोडक्ट्स हो गया, लेकिन ये रेटिंग का क्यों नहीं आ रहा, गलती करी है क्या स्पेलिंग में मैंने कहीं? रेटिंग प्रोडक्ट आईडी लिखते हैं, आईडी आ जाएगा। आईडी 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 तो आ गया भाई, आईडी यहाँ पे रेटिंग क्यों नहीं आ रहा? हाँ, पता नहीं क्या क्या लिख रहा है, object are not a valid as a React child, you mean to render a collection of children use in array instead of a array का यूज करना पड़ेगा। अच्छा उसके अंदर गड़बड़ी हो गई कहीं ना कहीं, ठीक है इसको हटाओ यार, कोई दिक्कत नहीं है, हमें नहीं करना। मेन हमारा मेन चीज़ क्या था, मेन चीज़ था मुझे फेच मतलब useEffect का यूज करना तुम्हें सिखाना था। देख लेना, देखो मैं अभी इस डेटा को डिलीट भी कर दूंगा ना इसको, तो भी ये डेटा तो अब ये इस, इसका काम है ही नहीं अभी, इसका कुछ काम भी नहीं है। अब हमारे पास डायरेक्टली मैं फेच करके ऑनलाइन लेके आ रहा हूँ। तो मेन useEffect का ऐसे है देखो, और इसे क्या बोलते हैं, एपीआई मैंने फेच किया, इसे बोलते हैं साइड इफेक्ट। तो जो भी साइड इफेक्ट टास्क होंगे इसके अंदर होंगे। अब मेन काम क्या है, देखो मैंने ये प्रोजेक्ट बना बनाया था, इसे बता दिया। अब एक काम करना, मेरे यूट्यूब चैनल पे जाना, Mech code सर्च करना यहाँ पे, मैक मतलब मेरे यूट्यूब चैनल पे जाना, ठीक है। हम्म, उसके बाद क्या जाना तुम्हें, जाना है प्लेलिस्ट में जाओ और फिर ओपन करो ये React, ये प्लेलिस्ट ओपन करो, ठीक है। इसके अंदर मैंने ना ये स्टॉप वॉच बता, बताया, स्टॉप वॉच को ओपन करना। इसमें मैंने क्या बताया, यूज स्टेट और useEffect, और इसके अंदर मैं दिखाता हूँ रुको तुम्हें। अरे ऐड भी आने लगे क्या भाई, पैसे तो मिलते नहीं मेरे को। देखो React के ना बहुत सारे लेक्चर यूट्यूब को मैं बताता हूँ। हाँ, देखो यूज ये बता रहा हूँ ना मैं, सेट इंटरवल मैंने बहुत अच्छे से बताया इस चीज़ को। मैं टाइमर एक प्रोजेक्ट ही बन जाएगा तुम्हारा। देखो टाइमर प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं, मैंने डायग्राम बना के एक्सप्लेन किया।
और इसमें ना एक चीज़ होता है, देखो ये रिटर्न लिख रहा हूँ ना मैं, क्लियर इंटरवल, ये मैंने अभी बताया नहीं, तो इस वाले प्रोजेक्ट को देख लोगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा तुम्हारा। इसमें यूज, यूज स्टेट और useEffect दोनों मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो देख लेना, ये अच्छा, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट बना बनाया था मैंने स्टार्टिंग में, और जो बिगनर है ना बिल्कुल उसके उस लेवल का बनाया था। तो useEffect का कैसे यूज, यूज करते हैं, सेट इंटरवल बताया, बताया मैंने अच्छे से, टाइमर पूरा प्रोजेक्ट अच्छे से बना के बता दिया। तो useEffect का मैंने ये प्रोजेक्ट बनाई, ये अच्छे से देख लेना, ठीक है। बस तुम्हारा काम यहीं पे ख़त्म हो जाता है। बाकी मैंने ये भी बना के दिखा दिया। अब जब न्यू प्रोजेक्ट बनाऊंगा जब उसमें useEffect को और इस्तेमाल करेंगे, तो इतना बहुत है, ठीक है, अभी के लिए। ये, ये वाला प्रोजेक्ट देख लेना ज़रूर।